नमस्कार, जनभावना टाइम्स में आपका स्वागत है। मैं हूं गार्गी। Punjab की भगवंत मान सरकार गरीबों के कल्याण के लिए प्रतिबद्ध है। प्रदेश में आशीर्वाद योजना संबंधी पोर्टल शुरू होने से सिस्टम में पारदर्शिता को एक तरह से सुनिश्चित बनाए जाने की कोशिश हो रही है। अब सरकार इसके लाभ से वंचित रहे गरीबों के लिए फिर से फंड जारी करने का ऐलान किया है। मार्च 2022 से जनवरी 2023 तक अनुसूचित जातियों, पिछड़ी श्रेणियों और आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के कुल पचास हजार एक सौ नवासी लाभार्थियों के लिए पच्चीस हजार पाँच सौ छियानवे दशमलव तीन नौ लाख रुपए की वित्तीय सहायता जल्द ही जारी की जाएगी। इसकी जानकारी सामाजिक न्याय, अधिकारिता एवं अल्पसंख्यक मंत्री डॉक्टर बलजीत कौर ने दी है। कैबिनेट मंत्री ने जानकारी दी है कि Punjab राज्य में आशीर्वाद योजना के अंतर्गत मार्च 2022 से अनुसूचित जातियों के इक्कीस हजार छह सौ बासठ लाभार्थी, पिछड़े श्रेणियों और आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के तेरह हजार तीन सौ पचासी लाभार्थी, कुल तीन हजार पाँच सौ सैंतालीस लाभार्थियों के आवेदन पत्र लंबित थे, जिनकी कुल सत्रह हजार आठ सौ उनचास दशमलव तीन सात लाख रुपए देनदारी बनती थी। मौजूदा सरकार द्वारा फरवरी 2022 तक कुल पैंतीस हजार सैंतालीस लाभार्थियों के आवेदन पत्र लंबित थे, जिनकी कुल सत्रह हजार आठ सौ उनचास दशमलव तीन सात लाख रुपए देनदारी बनती थी। मौजूदा सरकार द्वारा फरवरी 2022 तक कुल पैंतीस हजार सैंतालीस लाभार्थियों को सत्रह हजार आठ सौ उनचास दशमलव तीन सात लाख रुपए का लाभ दे दिया गया है। मंत्री कौर ने बताया कि आशीर्वाद योजना से संबंधित लाभार्थी घर बैठे ही वित्तीय लाभ प्राप्त करने के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। Punjab सरकार की तरफ से आशीर्वाद योजना से संबंधित पोर्टल की पिछले साल 15 नवंबर को शुरुआत कर दी गई थी। आपको बता दें, पोर्टल बिना दफ्तर के चक्कर लगाए घर बैठे वित्तीय मदद पहुंचाने की प्रक्रिया को सुनिश्चित बनाएगा। आशीर्वाद योजना से संबंधित पोर्टल शुरू होने से सिस्टम में पारदर्शिता और तेजी को सुनिश्चित बनाया जा सकेगा। लाभार्थी ऑफलाइन या फिर ऑनलाइन दोनों तरीकों से 31 मार्च 2023 तक आवेदन पत्र दे सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन पत्र प्राप्त करने की मुकम्मल प्रक्रिया अप्रैल 2023 से शुरू की जाएगी। मंत्री ने बताया कि इस योजना के तहत अनुसूचित जातियां, ईसाई बिरादरी की लड़कियां, किसी भी जाति की विधवाओं की लड़कियां, पिछड़ी श्रेणियों और आर्थिक रूप से पिछड़े परिवारों के लड़कियों के विवाह के समय और अनुसूचित जातियों की विधवाओं, तलाकशुदा औरतों को उनके पूर्ण विवाह के समय इक्यावन हजार रुपए की वित्तीय सहायता शगुन के तौर पर दी जाती है। ये वित्तीय सहायता एक परिवार की दो लड़कियों जो Punjab राज्य के निवासी हों उन्हें दी जाती है। साथ ही ये भी शर्त है कि ऐसे परिवार की सालाना आमदनी बत्तीस हजार सात सौ नब्बे रुपए से अधिक नहीं होनी चाहिए। वित्तीय मदद हासिल करने के लिए आवेदनकर्ता अपना आवेदन विवाह से पहले या विवाह की तारीख से 30 दिन बाद तक दे सकते हैं। बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए जनभावना टाइम्स। नमस्कार।